So hey everyone, आज हम बनाने वाले 3D Glass Drawing और इसे मैं चारकूल पेंसिल से बनाने वाला हूँ So let's start यहाँ पर मैं फटाफट सा आउटलेंड को ड्रॉ कर लूँगा मैं एक बेजिक सा आउटलेंड ड्रॉ कर रहा हूँ ग्लास का उसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा सा चारकूल को खीस लिया है सेंट पेपर के उपर और उससे मैं थोड़ा सा डार्क कर ले रहा हूँ पेपर को फिर उसके बाद मैंने एक चारकूल पेंसिल लिया है फिर उसके बाद मैंने इसे shade कर दिया है pencil से यहाँ पर मैं makeup brush यूज़ करूँगा blending के लिए आप चाहे तो tissue paper या फिर cotton का भी यूज़ कर सकते हैं पूरा glass shade होने के बाद मैं यहाँ पर shadow बना रहा हूँ glass का ताकि हमारा 3D जो look है अच्छे से आए shadow में भी मैं same process ही करूँगा उसके बाद मैं यहाँ पर highlights को दे दूँगा highlights को देने के लिए मैंने यहाँ पर monotombo eraser का यूज़ किया है ज्यादा brighter areas के लिए मैं यहाँ पर whitener का यूज़ करूँगा हमारा ट्राइंग कम्रीट हो चुक है तो दो लाइक शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल पर मोर इस थाप वीडियो थाइंक यू फर वाचिंग